नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अपने घरों में सुरक्षित और स्वस्थ हैं। आज हम स्वलेखन Mera Parichay लिखेंगे। Mera Parichay का अर्थ है अपना परिचय देना, अर्थात अपने बारे में बताना, जिसमें आप अपना नाम बताएंगे, आप कहाँ रहते हैं, आप कौन से विद्यालय में पढ़ते हैं, आप किन किन चीज़ों में रुचि रखते हैं इत्यादि। तो चलिए आज हम स्वलेखन लिखना शुरू करें। कार्य शुरू करने से पहले आप अपनी बाएं तरफ वार लिखेंगे और अपनी दाएं तरफ पृष्ठ संख्या, दिनांक और कक्षा कार्य लिखेंगे। इसके बाद आप मध्य में स्वलेखन विषय लिखेंगे और उसके नीचे Mera Parichay लिखेंगे। इन सभी को आपने नीचे की दूसरी पंक्ति से रेखांकित करना है। अब आप Mera Parichay विषय लिखने के बाद उसके नीचे अपना चित्र चिपकाएंगे और अपने बारे में लिखना आरंभ करेंगे। तो पहले वाक्य में आप अपना नाम लिखेंगे, जैसे मेरा नाम रिया अरोड़ा है। नाम लिखने के बाद आप पूर्ण विराम लगाएंगे और उसी पंक्ति से आप दूसरा वाक्य लिखना शुरू करेंगे, क्योंकि यह सभी स्वलेखन आप अनुच्छेद के अनुसार लिखेंगे। आप इन्हें संख्या में नहीं लिखेंगे। आप ये अनुच्छेद पाँच या छः वाक्य में लिख सकते हैं। अब आप अपनी दूसरी पंक्ति में अपनी आयु लिखेंगे, जैसे मैं छः साल का हूँ या फिर मैं सात साल का हूँ। मैं दिल्ली शहर के प्रीत विहार में रहता हूँ। मेरे विद्यालय का नाम lovely public senior secondary school है। मेरा मनपसंद खेल क्रिकेट है। मुझे रोमांचक कहानियाँ पढ़ना बहुत पसंद है। मेरा मनपसंद फल आम है। मैं अपने माता-पिता को बहुत प्यार और आदर करता हूँ। तो इस तरीके से आप पाँच या छः पंक्तियाँ स्वलेखन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।